मध्य प्रदेश से हैं अगली कॉलर मंजू जी स्वागत है आपका हालो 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 हान जी बोलिए नमस्ते मैं जी नमस्कार मैं अजू बोल जी जी ठीक है बताएए सवाल करिए जी आपका नाम आप टीवी मत सुनिए टीवी से सुनेंगी तो फिर अच्छे से बात नहीं रही हूं थीक है आप सवाल कर लिजिए मैं हकीम साथ से बात करना चाएदी हूं अंजु जी बात हो रही है में तो आपको अंजु कह रहा हूं इन्होंने मन्जु कहा था हाँ थीक है आप तर नमस्टे जईहीं है सर मुझे ना पेड़ में बहुत सारी सांज्या यह बहुत सारी प्राव्जम है बताएए मुझे पे और बैच में दर्ग भी होता है, मरोड भी पर थे compte, गएस बहुत बन से गयाव मार लगते हैं, बार भार लगते हैं, बहुत में त्रीक से पास नहीं होते हैं अच्छे ठीक है, अब ले उम्र बता दीजेए अब उम्र मेरी बत्तीत साल है ठीक है और मुझे न, वह उसे भी क्लियर नहीं होते मैम ठीके ठीके, मैंने सुन लिया, बच्चा मैं समझ गया मंजु जी, आपके घर में एक इलाज है लेकिन आपको पता नहीं है ये मेथी का दाना लीजे, 100 ग्राम मेथी का दाना 100 ग्राम और धनिये का दाना 200 ग्राम इनको खुब बारी पाउडर बना लीजे, बना लीजे ये रैशियों से बनाना है आप इससे ज़्यादा ज़्यादा भी ले सकते हैं लेकिन 100 ग्राम मेथी का दाना 200 ग्राम धनिया इसका पाउडर बना कर रखे अब इसको खाना कैसे है एक आता है नमक जैतून असली लिए नमक जैसा दिखने वाला ये पड़ात दुनिया में ऐसा है जो नमकीन नहीं होता है और लेकिन इसे नमक जैतून कहते या ये रसायं जैतून भी कहते हैं या लþबसक का और बहुर्द ये नमकीन नहीं होता और यह जो आपने मेथी और धनीय का पॉटर बना एक चमच ले और एक या दो चुटकी इसमें नमक जैतुन मिलाएं खाने से आदा घंटा पहले आप इसे खाकर पानी पीले गरम बस काफी एक बार या दो बार दिन में खाने से पहले आप यह करें तो आपकी तीन समस्याओं का निदान मुमकिन है